हेलो सो S.k Electronic's work में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे अच्छे होंगे। दोस्तों ये LLOYD की मेरे पास एलईडी टीवी आया रिपेयर होने के लिए, ठीक है। अब इसमें जो प्रॉब्लम है, मैकेनिक ने इतना तक चेक कर लिया, जो इसकी बैक लाइट है वो ठीक है, मतलब जो है वो बिजली का काम करते हैं तो उसने चेक कर लिया था वीडियो देख के, बहुत अच्छा लगा हमें, उन्होंने टेस्टिंग की। अब इसमें बैक लाइट ठीक है, पैनल ठीक है, पर फिर भी जो हमें इसमें लाइट नहीं दिख रही। जैसे मैं अभी यहाँ पे बोर्ड में लगाता हूँ, हमने प्लग लगा दिया, ठीक है। अब हमें इसे स्टैंड बाय से रिलीज़ करना है। अब ये स्टैंड बाय से रिलीज़ हो जाएगा वैसे ऑटोमेटिक, नीला होता ही देखिए इसमें लोगो आ जाना चाहिए था, इसमें लोगो नहीं आया है यहाँ पे देखिए, पर लेकिन ऐसा अनुभव हो रहा है हमें कि ये चल रहा है। अभी देखिए दोस्तों, पर यहाँ पे आपको पता नहीं लगेगा कि ये चल रहा है नहीं, क्योंकि कैमरे में इतनी वो फोकस नहीं हो पाता है। तो दोस्तों यहाँ पे बैकलाइट ओके है, इस कंडीशन में पैनल भी ओके है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी डिस्प्ले क्यों नहीं आई? तो दोस्तों इसी वजह में हम सर्किट में बात करेंगे। और ये हमारे पास कमेंट भी काफ़ी सारी आई थी और हमारे पास देखिए फॉल्ट भी आ ही गया। दोस्तों यही है कि हम दुकान पे बैठ के वीडियो बनाते हैं, आपके लिए एक एक चीज़ नॉलेज देते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो बनता है मेरे भाइयों। तो दोस्तों ये है हमारी बैकलाइट के दो वायर, ठीक है। अब मैं एक चीज़ बताता हूँ, जो LLOYD की होती है डिस्प्ले हमारा, वो जो एलईडी टीवी होता है, इसकी जो बैकलाइट होती है वो पैरेलल में होती है, ये चीज़ समझना दोस्तों, ठीक है। इसमें तीन होती हैं, तीनों ही पैरेलल में होती है, किसी में दो भी होती हैं, ये सीरीज़ में नहीं होती। एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, अगर ये यहाँ पे वोल्टेज जो काम करता है दोस्तों, कम से कम आपकी 35 से 40 वोल्टेज होनी चाहिए इसमें, ठीक है। 35 से 40 वोल्टेज होनी चाहिए, 35 से कम जाएगी जब नहीं चलेगा, 40 से ऊपर जाएगी तो ब्लिंकिंग करेगा। तो मेरे पास जो है एलईडी का सर्किट है, ये देता है 70-75 वोल्टेज। तो हम बैकलाइट टेस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको लगा के चेक कर लेंगे। तो दोस्तों ब्लिंकिंग कर रहा है देखिए, ठीक है, ये ब्लिंकिंग कर रहा है। इससे हमारा जांच क्या होता है कि बैकलाइट तो ठीक है भाई, ब्लिंकिंग कर रहा है, नहीं तो ब्लिंकिंग भी नहीं करता, वो मंदी करता, पर ब्लिंकिंग तेज कर रहा है, तो इसका मतलब बैकलाइट ठीक है। तो अब हमने मेन बोर्ड के तार लगाए, मेन बोर्ड के तार लगाने के बाद बैकलाइट की वोल्टेज चेक करते हैं। मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी पे लगाइए, ठीक है, लग गया। अब आपके सामने देखिए यहाँ पे तार लगाए, ऑन किया और थोड़ी देर बाद स्टैंड बाय से रिलीज़ हो जाएगी। और अभी देखिए दोस्तों, मैं मीटर को थोड़ा ऊपर दिखा दूँ, देखिए 25, 26, 27, 28, ऐसे धीरे धीरे बढ़ रही है। देखिए अभी मैं बंद करके दोबारा चलाता हूँ, देखिए, क्योंकि दोस्तों एकदम से वोल्टेज स्टैंड बाय से रिलीज़ होते ही आपकी पूरी बननी चाहिए इसमें 40 के आसपास, 35 से 40 के बीच में।
देखिए ऑन किया। अब देखिए दोस्तों, अब थोड़ा गौर से देखना, देखिए लास्ट देखते हैं कहाँ तक पहुँचती है। देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है, ये गलत है दोस्तों, धीरे धीरे बढ़ रहा है। देखिए twenty nine point पाँच सात, ट्वेंटी नाइन सेवन तक पहुँच गई, इससे ऊपर नहीं जा रही, जबकि ये गलत है वोल्टेज दोस्तों, ठीक है। ये वोल्टेज हमारी 35 से ऊपर जानी चाहिए थी और 40 से नीचे रहनी चाहिए थी, जब तक हमारी वोल्ट ये बैकलाइट ऑन नहीं होगी, हमारा स्क्रीन नहीं आएगी, सीधी सी बात है। अब दोस्तों करना क्या है वो समझ लीजिए। हमें इसके सप्लाई सेक्शन चेक करना है, इन्वर्टर कार्ड, इसमें इन्वर्टर कार्ड में फॉल्ट है, नहीं बोर्ड में फॉल्ट है। मल्टीमीटर को लगाइए, कंटिन्यूटी मोड पे लग गया, ठीक है। इसके बाद में सभी डायोड चेक करने, कोई डायोड तो शॉर्ट नहीं है, देख लेंगे। एक तरफ से रीडिंग आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी, देखिए, ठीक है। और अदर डायोड चेक करते हैं। मेरी बात समझ लेना दोस्तों, LLOYD की जो एलईडी टीवी होता है इसकी पैरेलल में होती हैं, सीरीज में नहीं होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे डायोड वगैरह लगे हुए हैं ये सब ठीक है, पर लेकिन हमें एक यहाँ पे फॉल्ट नज़र आ रहा है, आप देख सकते हो। ये सप्लाई का जो एक कैपेसिटर है ये थोड़ा सा फूला हुआ है, देख सकते हो यहाँ पे, देखिए ये फूल रहा है थोड़ा सा। तो दोस्तों ऐसा हो जाता है जब तक हमारा करंट प्योर डीसी में ना आए, मतलब पूरा करंट ना आए, जब हमारी एसएमपीएस होती है और ये हमारा बैकलाइट के लिए ही लगा हुआ है, तो इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, चेंज करेंगे। फूला हुआ है सप्लाई का ये, तो इससे आगे इन्वर्टर कार्ड वाला लगा हुआ है। तो पहले तो सप्लाई सेक्शन क्लियर होगा, उसके बाद तो इन्वर्टर कार्ड पे जाएगी वोल्टेज बराबर। तो दोस्तों हमें करना क्या होगा, इस कैपेसिटर को बाहर निकालना होगा, बोर्ड को खोल लेते हैं, इसके आसपास की सेटिंग खोल लेते हैं, जो सेटिंग लगी हुई होती है इसमें फिटिंग के लिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप समझ जाइए, जब तक एसएमपीएस में दोस्तों एक ही एक या दो का वो होते हैं कैपेसिटर लगे हुए आउटपुट में, उसकी फ्रिक्वेंसी काफ़ी अच्छी होती है, और जब उसे हम निकाल देंगे तो दोस्तों वो ए, उसकी जो लाइट है ना वो धीरे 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 मंदी तेज़ी मंदी तेज़ी होती रहती है, और जब कैपेसिटर हम लगा देते हैं तो बिल्कुल कांस्टेंट रुकी हुई रहती है। तो यही है एसएमपीएस का फंडा। तो एसएमपीएस का यही हमारा कैपेसिटर फूल गया तो वोल्टेज बराबर कहाँ से बनेगी, और जब वोल्टेज बराबर नहीं बनेंगी तो बैकलाइट पे वोल्टेज बराबर नहीं जाएंगे, और बैकलाइट पे बराबर वोल्टेज नहीं जाएंगे, सीधी सी बात है, तो बैकलाइट वर्किंग नहीं करेगी इसमें, हमारी कंडीशन में हमारी पूरी वोल्टेज नहीं बनेगी। अब ये फूल गया, फट जाता तो हमारी बिल्कुल ख़त्म हो जाती वोल्टेज, एक दो रह जाती। और जब फूलने का कारण यानी कि वीक हो जाता है ये पूरी तरह से, यानी कमज़ोर हो जाता है, तो कमज़ोर में भी थोड़ा बहुत काम करता है, तो यहाँ पे 10-20% काम कर रहा होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, इसे निकाल लेते हैं हम, थोड़ा सा जूम किया जिससे कि आपको सही दिखे। तो अब देखिए दोस्तों इसे हम निकाल लेते हैं। अब आपका जितना ये निकले, अच्छा एक बात बताता हूँ, अगर आपका कैपेसिटर मान लिया 40 वोल्ट का निकल रहा है तो आप वहाँ पे 45 भी लगा सकते हो और 35 वोल्ट भी लगा सकते हो। तो दोस्तों ये थोड़ा एक टॉलरेंस ही होती है। सपोज कीजिए 25 वोल्ट निकला तो 25 वोल्ट में दोस्तों आपका अगर 20 वोल्ट का दोस्तों देखिए आता नहीं, 20 वोल्ट की जगह दोस्तों 35 वोल्ट भी आप लगा सकते हो।
पर दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा जितना निकले उतना लगा दो, अच्छा है, वरना थोड़ा बहुत अप डाउन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों ये कैपेसिटर देखिए हमने निकाल दिया, फूल रहा है, और देखिए इसकी वोल्टेज वगैरह दिखाते हैं आपको। देखिए बिल इसकी काफ़ी ज़्यादा गंदी हो रही है, देखिए 35 और 220 म्यू एफ है, तो 35 वोल्ट 220 म्यू एफ का है। तो इसकी जगह हम दोस्तों 40 वोल्ट भी लगा सकते हैं, पर लेकिन दोस्तों कम नहीं करेंगे, हम कम नहीं करेंगे, थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा। दोस्तों देखिए यहाँ मेरे पास एक कैपेसिटर है, देखिए मैं थोड़ा सा फोकस करता हूँ आपको, जो आपको सही से दिखे। देखिए फोकस कर, देखिए ये 40 वोल्ट 220 म्यू एफ का है, तो 40 वोल्ट दो सौ बीस म्यू एफ भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा वोल्टेज ही बढ़े हैं, 5 वोल्टेज ही बढ़े हैं। आगे से भविष्य में ये रहेगा कि दोस्तों ये फूलने का भी नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है भाई हमारा कैपेसिटर जब फूलता है या तो किसी वजह से हमारी वोल्टेज थोड़ी सी ज़्यादा रहे। पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं क्या जो हमारी एस एम पी सप्लाई रहती है इसमें कांस्टेंट रुकी रहती है। ये तो एक वजह से इत्तेफाक है कि लाइफ इसकी एक्सपायर हो गई, इस वजह से फूल गया हो, क्योंकि जो इसमें वोल्टेज ये जो हमारा सेकेंडरी सेक्शन है इसमें कोई अप डाउन नहीं होता है। प्राइमरी सेक्शन में तो हमारा वोल्टेज का फ्लक्चुएशन चलता रहता है भाई, जैसे वोल्टेज आएगी ऐसे हमारा चलता रहेगा, लेकिन जो सेकेंडरी सेक्शन होता है उसमें हमारा नहीं होता है। तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर फूला है ये इसके कारण फूला है कि या तो हमारे एलईडी टीवी ज़्यादा समय तक चलता हो, यानी कि दिन में बारह बारह तेरह तेरह या चौदह चौदह घंटे चलता हो भाई। कुछ घर होते ऐसे होते हैं दोस्तों, लेडीज़ मंडी रहती है नाटक वाटक देखने मज़े में, उन्हें कोई मतलब नहीं ख़राब हो रहा कुछ ही हो रहा भाई, उन्हें देखने से मतलब है। जो होएगा आदमी देखेगा उनका, या उनका पापा देखेगा, कोई भी देखता है भाई, उन्हें ख़राब से मतलब नहीं, उन्हें चलाने से मतलब है। तो लेडीज़ का यही फंडा होता है भाई। तो भाई कोई नहीं, उनका काम देखने का, हमारा काम सुधरवाने का, हमारा सुधारने का, कोई बात नहीं, चलता है। जब ख़राब होगा जब तो भाई हमें कोई बूझेगा, वरना हमें कौन बूझ रहा है, या आप जैसे मिस्त्री को कौन बूझ रहा है भाई। चलो हमने पावर कॉर्ड लगा दी और इसका एल वी डी एस लगा देते हैं और एक बार इसे चेक कर लेते हैं। हमने कैपेसिटर लगा दिया है क्योंकि दोस्तों जब तक हमारा वोल्टेज पूरी नहीं बनेगी, जब तक इन्वर्टर कार्ड पे वोल्टेज पूरी नहीं जाएंगी, वही फंडा है, ठीक है। अभी हम इसे कार्ड को रोकने के लिए एक पेच लगा लेते हैं, जिससे कि हम इसे सीधा करें और गिरे ना। एक पेच लगा लेते हैं कोई सा भी। अभी कुछ और फॉल्ट भी हो सकता है, अगर ये फॉल्ट से क्लियर नहीं होता तो इन्वर्टर आईसी जो लगी हुई है उसको चेक कर दे के चेंज कर देंगे, तब भी हमारा फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। तो पहले अभी हम इसी को ही चेक कर लेते हैं, ठीक है। वोल्टेज भी चेक करके दिखाएंगे, अभी दिखाते हैं। पहले मैं सीरीज बोर्ड में लगाता हूँ, अगर ये ठीक हो गया होगा तो सीरीज बोर्ड में ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा, एक बार चल के बंद हो जाएगा। अभी चेक करते हैं, स्टैंड वायर से रिलीज होने वाला है। देखिए देखिए सीरीज बोर्ड का बल्ब एकदम से ग्लो होके बंद हो गया, यानी कि इसने लोड लिया। अब मैं इसे डायरेक्ट लगाता हूँ, देखिए मैंने डायरेक्ट लगाया मेन में, देखता हूँ बैकलाइट आती है नहीं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे बैकलाइट हमारी आ चुकी है, बहुत ही खुशी की बात है दोस्तों, कस्टमर का बहुत ही अच्छा काम हो गया है। देखिए अब बैकलाइट की वोल्टेज देखिए 39.7, मेरी जो बात थी दोस्तों वही लिखड़ी थी, 35 से 40 के बीच में आएगी। देखिए 39.7 आ रही है, यानी कि वही 40 के आसपास ही आ रही है। तो ये वोल्टेज आती है दोस्तों इसके पैरेलल में। हकीकत बात है, दोस्तों देखिए हमारा यहाँ पे पैनल चल चुका है, नो सिग्नल आ गया है दोस्तों। अब यार प्लीज़ अब तो लाइक बनता है यार, शेयर कर दो यार चैनल को, इतने बढ़िया तरीके से हम आपको बता रहे हैं, समझा रहे हैं, कोई भी समझ नहीं पा रहा है यार, समझ रहे हैं बहुत अच्छे बंदे, पर दोस्तों प्लीज़ यार शेयर तो कर सकते हो। हम सोच रहे हैं कि ये इंडियन चैनल है दोस्तों, हर एक बंदे के पास जाए। अब ये इसका स्टैंड बाय का बटन दब गया था दोस्तों, इस वजह से बंद हो गई थी, दोबारा चलेगी। अभी मैं इसका बटन प्रेस करता हूँ फिर ऑन हो जाएगी। प्लीज़ यार अगर जिसने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार बनता है एक लाइक हमारे लिए, हमारा मनोबल बढ़ेगा, आगे से वीडियो बनाएंगे काफ़ी अच्छी अच्छी। देखिए LLOYD इसमें लिखा हुआ आ गया है, इसमें सब कुछ क्लियर चमक रहा है, इसकी रोशनी भी काफ़ी बेटर आ रही है दोस्तों, बेहतरीन। तो मेरे भाई एकदम बढ़िया तरीके से वर्किंग में है। मैंने आपको बता दिया LLOYD की जो यहाँ पे इसमें बैकलाइट लगी होती है वे आपकी पैरेलल में लगी होती हैं और बाकी सीरीज़ में भी होती हैं। तो दोस्तों ये चेक करने का तरीका है। तो I hope मेरे भाई आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने उसमें शेयर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद।